व्रत में एक चीज़ जो ज़रूर बनाई जाती है वो है साबूदाना की खिचड़ी। लेकिन खिचड़ी बनाते समय साबूदाना अक्सर कच्चा रह जाता है या खिचड़ी ज़्यादा चिपचिपी हो जाती है। तो आज मैं आपसे कुछ ऐसे टिप्स शेयर करूँगी जिससे Sabudana Khichdi बिना कच्ची रहे एकदम खिली खिली बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। साबूदाना की खिचड़ी बनाते समय जो हमारा सबसे पहला काम है वो है साबूदाना को भिगोना। और यहीं पर हम सबसे पहली गलती कर बैठते हैं कि हम या तो साबूदाना को खिला खिला रखने के लिए उसमें पानी कम डालते हैं जिससे वह कच्चा रह जाता है, या फिर पानी ज़्यादा डाल देते हैं जिससे कि वह ज़्यादा चिपचिपा हो जाता है। तो इसके लिए क्या करें कि हमेशा साबूदाना को माप कर लें। तो यहाँ पर मैंने मेजरिंग कप लिया है, इसकी जगह आप कोई भी कटोरी सेट कर सकते हैं माप के लिए। अब साबूदाना को हम एक मिक्सिंग बोल के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे और इसे पहले धोएंगे। तो बस एक बार पानी डालकर पानी को अच्छे से मिक्स कर लें साबूदाना में। तो यदि कोई डर्ट इनके ऊपर है तो वो निकल जाएगी। लेकिन साबूदाना को भिगोते समय ये ध्यान रखना है कि इसे ज़्यादा रगड़ना नहीं है, क्योंकि बेसिकली ये एक तरह का स्टार्च ही होता है। तो यदि आप इसे रगड़ेंगे तो इसका जो वाइट स्टार्च होता है वो पानी में ही घुलता जाएगा। तो ये गलती हमें बिल्कुल नहीं करनी है। बस एक बार पानी डालकर इस पानी को ऐसे मिक्स करके और फिर निकाल दें। फिर हम इसमें साफ़ पानी डाल देंगे दोबारा से। तो जिस मेजरिंग कप को मापकर हमने साबूदाना लिया था उसका आधा हम ले लेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने आधा कप साबूदाना लिया था तो मैंने एक चौथाई कप इसमें पानी डाल दिया है। तो बस अब हम साबूदाना को कवर करके एक से डेढ़ घंटे के लिए रख देते हैं। तो लगभग एक घंटे बाद आप देखेंगे कि साबूदाना है वो अच्छे से फूल चुका है, इसकी साइज डबल हो गई है। और इसमें पानी भी चेक कर लेते हैं। देखिए बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं रहा है। साबूदाना अभी से आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा खिला खिला है। तो खिचड़ी भी एकदम खिली खिली बनेगी। और ऐसा भी नहीं है कि इसका सारा पानी इन्होंने एब्जॉर्ब कर लिया है तो ये कच्चा है। देखिए कितने इजीली ये मैश हो रहा है, यानी ये अच्छे से भीग चुका है। अब इस भीगे हुए साबूदाना को एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें डालेंगे दो चम्मच नींबू का रस। जी हाँ फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरह से Sabudana Khichdi बनाने से पहले उनके ऊपर नींबू का रस डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर दें। तो जो नींबू का रस है उसकी कोटिंग साबूदाना के ऊपर हो जाएगी, तो जो खिचड़ी बनेगी वो बहुत ही ज़्यादा खिली खिली बनेगी। ना ही बनाते समय खिचड़ी तले में चिपकेगी और बहुत ही अच्छी खिली खिली खिचड़ी बन करके तैयार होगी। और दूसरा कि नींबू का रस डालने से खिचड़ी का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो ये मैंने नींबू का रस अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब इस खिचड़ी में और भी बढ़िया टेस्ट लाने के लिए मैं इसमें एक चौथाई कप दरदरी कुटी हुई मूंगफली ऐड कर रही हूँ।
तो मूंगफली को मैंने रोस्ट करके उसका छिलका हटा लिया है, फिर मानदस्ते में उसे दरदरा कूट लिया है। तो इसका टेस्ट और टेक्सचर साबूदाना की खिचड़ी में बहुत ही अच्छा लगता है। और खिचड़ी बनाने से पहले ही हम ये दरदरी कुटी हुई मूंगफली साबूदाना के अंदर मिक्स कर लेंगे, तो इससे भी जो खिचड़ी बनेगी वो एकदम खिले खिले बनेगी, बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी। तो चलिए अब हम खिचड़ी बनाने के लिए एक कढ़ाई के अंदर तेल या घी गरम कर लेते हैं, जो भी आपको पसंद हो या आप व्रत में खाते हो उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल गरम कर लिया है और तेल के गरम होते इसके अंदर आधी छोटी चम्मच डालेंगे जीरा और जीरा को अच्छे से क्रैकर होने देते हैं। जब जीरा अच्छे से पक जाएगा तब इसमें पाँच से छः करी पत्ता को मैं इस तरह से तोड़ करके डाल रही हूँ। व्रत में आप जो भी चीज़ें नहीं खाते हैं उसे टोटली स्किप कर सकते हैं। करी पत्ता और जीरा का टेस्ट खिचड़ी में बहुत ही अच्छा लगता है और अब ये अच्छे से पक गए हैं, बढ़िया खुशबू भी इसमें से आने लगी है। तो हम इसमें डालेंगे एक इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक का टुकड़ा, या आप इसे बारीक काट कर भी ले सकते हैं। इसी के साथ दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च मैं ऐड कर रही हूँ, या जितना तीखा आप पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग हरी मिर्च का इस्तेमाल करें। अब कुछ सेकंड के लिए इन्हें भी पका लेते हैं। तो बस ये सारी चीज़ें अच्छे से पक गई हैं, बढ़िया खुशबू भी इसमें से आने लगी है। तो बहुत ही सिंपल खिचड़ी बन कर के तैयार होती है, लेकिन बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अब जो तैयार किया गया साबूदाना है वो भी हम ऐड कर लेंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। इन्हीं के साथ अब इसमें आधी छोटी चम्मच ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर, और क्योंकि व्रत के लिए बना रहे हैं ये खिचड़ी तो स्वाद के अनुसार सेंधा नमक डालकर बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। अब साबूदाना क्योंकि भीगा हुआ है, अच्छा सॉफ्ट है, तो अब ये जो साबूदाना है वो हमें तब तक पकाना है जब तक कि आपको ये ट्रांसपेरेंट ना दिखाई देने लगे। अभी जब आप साबूदाना को देख रहे हैं तो ये एकदम सफ़ेद है, लेकिन जैसे जैसे ये पक जाएगा वैसे वैसे ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो साबूदाना पकने की यही निशानी है कि सारा जो साबूदाना है वो बढ़िया से ट्रांसपेरेंट हो जाए। तो इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट में साबूदाना अच्छे से पक जाता है और ये बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहता है। तो मैं कढ़ाई को कवर कर देती हूँ और इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेती हूँ। और ये देखिए तीन मिनट बाद मैंने चेक किया है तो आप देख सकते हैं कि जो साबूदाना है वो काफ़ी अच्छा खिला खिला है। नॉर्मली क्या होता है, जब हम खिचड़ी को ऐसे ही कवर करके छोड़ देते हैं तो सारा साबूदाना नीचे तले में बैठ जाता है, लेकिन इसमें ऐसा बिल्कुल नहीं है। साबूदाना बढ़िया ट्रांसपेरेंट भी हो गया है और ये अभी भी काफ़ी अच्छा खिला खिला है। तो मैं पास से दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह का जो कलर है इसका वो चेंज हो जाता है। पहले ये एकदम सफ़ेद था लेकिन अब ये ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो इस स्टेज तक हमें साबूदाना को ज़रूर से पकाना है ताकि साबूदाना बिल्कुल भी खाने में कच्चा ना लगे।
तो बस अब ये खिचड़ी बनकर के तैयार है। मैं लास्ट में कुछ बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, लेकिन यदि आप धनिया पत्ती नहीं खाते हैं व्रत में तो इसे टोटली स्किप कर सकते हैं। धनिया पत्ती को भी मैं मिक्स कर लेती हूँ और ये हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी एकदम खिली खिली साबूदाना की खिचड़ी बनकर के तैयार है। तो चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, खिचड़ी बनाते समय मैंने बहुत ही इजी टिप्स और ट्रिक्स आपके साथ शेयर की हैं ताकि आप बहुत ही आसानी से एकदम खिली खिली साबूदाना की खिचड़ी बना सकें। यदि आप पहली बार भी ये खिचड़ी बना रहे हैं तो बहुत ही इजीली इसे बना पाएंगे। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।